Hello everyone.
मैंने दो प्याज बारीक काट लिए हैं, साथ ही में लिए हैं दो टमाटर और बारीक कटी धनिया पत्ती। अब हम इसमें डालेंगे अमूल फ्रेश क्रीम, या आप मलाई भी डाल सकते हैं दूध की, ताज़ी होनी चाहिए, और नमक स्वादानुसार, बारीक कुटी हुई काली मिर्च, चुटकी भर लाल मिर्च पाउडर। इनको हम बहुत अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। और अब मैं एक ब्रेड स्लाइस ले लूँगी और इस पर अपनी मर्ज़ी से आप चाहे तो ऑयल चाहे तो घी लगा लीजिए मेल्ट करके, जिसे अच्छे से क्रिस्प हो जाए। और अब मैं इसको पलट दूँगी और इस पर एक बड़ा चम्मच भरकर स्टफिंग रखकर उसको स्प्रेड करूँगी। बहुत अच्छे से हमें स्प्रेड करनी है ये कॉर्नर्स पर भी, एजेस पर भी, जिससे हर बाइट का टेस्ट बहुत अच्छा आए। तो ध्यान से एजेस और कॉर्नर्स भी कवर कीजिए। हल्का सा मुझे इस एज पर थोड़ी और ज़रूरत लग रही है स्टफिंग की, तो मैंने थोड़ी और रख दी है। अब इसके ऊपर दूसरा ब्रेड स्लाइस रख देंगे और हल्का सा दबा देंगे। इसके ऊपर भी हमने ऑयल लगा लिया है। अब गरम किए हुए टोस्टर में हम इसको रख देंगे और बंद कर देंगे। कुछ ही मिनट्स बाद जब ये हमें ग्रीन सिग्नल दिखाएगा तो हम खोलकर निकाल लेंगे अपने सैंडविचेस और सैंडविचेस गरम गरम सर्व कीजिए। ये देखिए सैंडविचेस क्रिस्प हो गए हैं।
चलिए मैं इन्हें आपको काट कर दिखाती हूँ। ये देखिए कितने सुंदर दिख रहे हैं।